हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे और आपकी Ntpc या Groupd के लिए जिसका भी आपका एग्ज़ाम पेंडिंग है उसके लिए आपकी जो तैयारी है वो बेहतर तरीके से चल रही होगी। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ntpc और Rrc GROUP D के बारे में जो High Power Committee ने रिपोर्ट सौंप दी है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को, और आज एक ट्वीट के माध्यम से रेलवे मंत्री जो अश्विनी सिंह है उन्होंने बताया है कि तीन लाख के करीब जो है, तीन लाख के करीब जो ग्रीवेंस डाले गए थे और उसके बारे में चर्चा होगी। अब तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या आपका रिवाइज्ड आंसर की है वो आ सकती है, revisedresult जो है वो आ सकता है, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट को आंसर की में भी प्रॉब्लम थी कि जो भी आपके सही आंसर थे उनको भी नेगलेक्ट कर दिया गया था, जबकि उसका चार ऑप्शनों में से एक ही सवाल ठीक था, तब भी उन क्वेश्चनों को जो है नेगलेक्ट कर दिया गया था। तो उस पर भी बात हुई है। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि High Power Committee ने रिपोर्ट सौंप दी है, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे इस पर डिसाइड या चर्चा करेगी कि result रिवाइज देना है, Rrc में जो सीबीटी टू है वो ख़त्म करना है या नहीं करना है। अभी तक High Power Committee के पास जो भी न्यूज़ थी उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को सौंप दिया। अब जो लास्ट डिसीजन होगा वो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का होगा। तो चलिए हम इस पर बात करते हैं। जैसा कि आप सब लोग जानते ही हैं कि Ntpc के लिए और Groupd के लिए, Rrc के लिए जो ग्रीवेंस आपको डालने थे वो सोलह फरवरी तक आपको डालने थे और चार मार्च को जो है वो High Power Committee जो पांच लोगों की इन्होंने गठित की थी उसका जो है result आना था। तो जो High Power Committee है उन्होंने अपना जो result है, यानी कि जो उन्हें लगता है, उन्होंने अपनी जो रिपोर्ट है वो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को सौंप दी है। अब इस पर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे जो है वो विचार करेगी कि किस चीज़ में क्या करना है। हाँ, मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जो High Power Committee है उन्होंने जो रिपोर्ट जारी की है उसके अंदर जैसे स्टूडेंटों ने मांग की थी कि बीस, बीस गुना जो है कैंडिडेट का सिलेक्शन होना चाहिए Ntpc में और सीबीटी टू जो है हट जाना चाहिए आरसीसी, आरसीसी Groupd में से। तो High Power Committee ने यही कहा है कि ये जो कैंडिडेट के ग्रीवेंस है इन पर उन्होंने भी चर्चा की और उन्होंने ये ही कहा है कि 20 गुना छात्र लिए जाने चाहिए और Rrc में से जो CBT 2 है वो हट जाना चाहिए। High Power Committee ने जो है कैंडिडेट्स के जो ग्रीवेंस थे उन्हीं के साथ चलते हुए इस पर ये निर्णय लिया है। लेकिन अभी हम ये पक्का नहीं कह सकते कि Ntpc का जो revisedresult है वो आएगा ही या नहीं आएगा, जो कट ऑफ है वो कम होगी या नहीं होगी, क्योंकि अभी जो लास्ट डिसीजन है वो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का आएगा और उसके अंदर आपको सात दिन के अंदर अंदर आपको जो है फाइनल रिपोर्ट जो है मिल जाएगी कि CBT 2 ख़त्म होता है, Ntpc में revised result आता है या नहीं आता है, ये सात दिन के अंदर आपको मिल जाएगी। इस वीक के अंदर मिल पाना थोड़ा सा मुश्किल है, मिल भी सकती है, लेकिन सात दिन का जो समय है उनको चाहिए, क्योंकि जो Ntpc में High Power Committee का गठन किया गया था और आरसीसी के लिए जो Ntpc और आरसीसी दोनों के लिए जो High Power Committee का गठन किया था, उन्होंने जो रिपोर्ट दी है उन पर अब मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे विचार करेगी। जो भी उन्हें सही लगेगा या उनके पास उसके लिए प्लान होगा उस पर वो जारी करेगी। अगर आपके Ntpc के अंदर कुछ मार्क्स जो हैं वो कम हैं, जैसे कि कट ऑफ से एक या दो मार्क्स आपका जो है वो कम है, तो हो सकता है कि जो कट ऑफ है अगर revisedresult आता है तो कट ऑफ डिक्रीज हो, और कट ऑफ डिक्रीज होने का मतलब है कि दस गुना कैंडिडेट जो हैं और लिए जाएंगे, और दस गुना कैंडिडेट का लिए जाने का मतलब है कि जो कट ऑफ है वो आपकी पाँच नंबर तक भी पाँच नंबर तक भी नीचे आ, आ सकती है। तो जो कैंडिडेट अभी लेवल एक में सेलेक्ट हुए हैं या दो में सेलेक्ट हुए हैं या तीन में सेलेक्ट हुए हैं, मतलब इससे मेरा मतलब यह है कि तीन लेवल में सेलेक्ट हुए हैं, चार लेवल में सेलेक्ट हुए हैं या एक लेवल में सेलेक्ट हुए हैं, तो हो सकता है कि वो दो या तीन या फिर हो सकता है सभी लेवल में आपके सेलेक्ट हो जाएं अगर revisedresult जो है rrb जारी करती है तो। और अब बात करते हैं RRC GROUP D के बारे में। तो Rrc GROUP D का जो एग्ज़ाम है उसके बारे में जो High Power Committee ने है कहा है रिपोर्ट के अनुसार, वो यही कहा है कि CBT 2 जो है आपका वो हटना चाहिए। लेकिन इसके अंदर जो रेलवे है वो ये कह रही है कि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स ज़्यादा हो जाने की वजह से एक एग्ज़ाम में पॉसिबल नहीं है उनको छांटना। लेकिन वहीं कैंडिडेटों ने ये व्यू रखा था कि पिछली बार जो Groupd की एग्ज़ाम हुआ था 2017 में, उसके अंदर भी लगभग पैंसठ से सत्तर लाख फॉर्म आए थे। उसके अंदर भी एक ही सीबीटी के अंदर सारी जो प्रक्रिया है वो कंप्लीट करा दी गई थी, तो अब क्यों नहीं? ये जिस भी कैंडिडेट ने उसमें सवाल उठाया था पटना के अंदर, ये बहुत अच्छा सवाल था और उससे जो है हाई पावर, इस सवाल से High Power Committee जो है वो काफ़ी प्रभावित हुई और उन्होंने कहा है कि C B two, C B T two जो है वो Rrc से हट सकता है। अगर आप चाहते हैं कि आप ऐसे ही सभी गवर्नमेंट जॉब की न्यूज़ से पल पल अपडेट रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you.